Best PC build for gaming. Yes guys, यदि आप बिल्ड करवाना चाहते हैं अपना पर्सनल कंप्यूटर या फिर पीसी, तो कौन सी इक्विपमेंट नेसेसरी है, कौन से पार्ट्स आपको डलवाने चाहिए सो that आपका गेम जो है स्मूथली रन होना चाहिए। चाहे आप जी टी ए फाइव खेलें या फिर गॉड ऑफ वार, हर एक गेम बहुत ही स्मूथली रन करने वाली है। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा, जैसा कि आपके सामने है, मैंने इस पीसी को बिल्ड करवाया है, जो कि मैं आपको लास्ट में इसका बजट भी बता दूंगा। नो डाउट आप देखें इस वीडियो को, फिर आपको आइडिया होगा कि कौन से पार्ट्स ज़रूरी होते हैं। अगर आपका बजट थोड़ा कम या फिर ज़्यादा होता है तो भी आप एडजस्ट कर सकते हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है हमारे पास बजट भी अच्छा खासा होता है बट हमें आइडिया नहीं होता कि कौन से इसके अंदर पार्ट्स डालने चाहिए ताकि हमारी गेम या फिर कोई भी इन फ्यूचर वीडियो एडिटिंग या फिर किसी भी पर्पज़ के लिए आप बिल्ड करवा रहे हैं तो आपका हर एक काम होना चाहिए। इसके अंदर मैंने जो है दो चीज़ें ध्यान रखी हैं, मेरी gaming भी होनी चाहिए और मेरी वीडियो एडिटिंग भी हो जानी चाहिए, जो कि बहुत ही सही तरीके से हो रही है। तो मैंने कौन से पार्ट्स डलवाए हैं वो मैं आपको बता देता हूँ डिटेल वाइज। सबसे पहले बात करेंगे कैबिनेट, तो जिसको हम सीपीयू बोलते हैं। आपके सामने वाइट रंग की मैंने इसको सिलेक्ट करी है क्योंकि मुझे वाइट कलर आरजीबी लाइट के साथ बहुत ही सही लगता है और इसके जो कलर्स हैं वो बहुत ही प्यारे निकल के आते हैं। और सबसे पहले यहाँ पे अगर बात करें दोस्तों, वैसे आप ब्लैक भी सिलेक्ट कर सकते हैं, और ब्लैक में अगर आप आरजीबी लाइट सेट करवाएंगे तो इतना ज़्यादा लुक जो है निकल के नहीं आता है। That's why मैंने इसको वाइट कलर में ही सिलेक्ट रखा है। और दूसरी बात, इसके अंदर जो आरजीबी लाइट लगी है वो भी बहुत ही सही लग रही है। बट एक चीज़ ध्यान रखना, जब आप कैबिनेट सेलेक्ट करते हैं तो इसके अंदर जो आप कूलिंग है वो आप मेंटेन रखना। कूलिंग के लिए जितना ज़्यादा हो सके उतने ज़्यादा फ़ैन आप लगवा सकते हैं। मैंने इसके अंदर वैसे टू फैंस लगते हैं, बट मैंने इसके अंदर फाइव फ़ैन सेट करवाए हैं। थ्री फ्रंट पे लगे हुए हैं आप सभी के सामने है और टू अपर साइड लगे हुए हैं और वन और नीचे आप सेट कर सकते हैं और एक पीछे भी लगा सकते हैं, यानी कि कैबिनेट की बैक साइड। यहाँ पे स्पेस बनी होती है, तो थोड़ी सी अगर आप लार्ज कैबिनेट सेलेक्ट करेंगे ना, अगर बड़ी साइज़ की, वैसे इतनी कैबिनेट बहुत सही लगती है क्योंकि ज़्यादा बड़ा भी अगर आप टेबल पर रखते हैं तो बहुत सही नहीं लगता है। तो इसके अंदर आप ध्यान रखें कि जितने ज़्यादा फ़ैन आप सेट करवा सकते हैं उतने ज़्यादा लगवा लें, क्योंकि इससे क्या होगा, वैसे अब इसके अंदर मेरे ना जो कैबिनेट है इसके अंदर एक और दो दो फ़ैन और लग जाते, तो मैंने उनको नहीं लगवाया क्योंकि इतना ठीक है, पाँच फ़ैन लगवा लो आप, कूलिंग मेंटेन रहेगी। कूलिंग जितना ज़्यादा रहेगा आपका सीपीयू उतना ज़्यादा सही रहेगा, गेम हैंग या फिर लैग नहीं करेगी। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें। नेक्स्ट अगर बात करें दोस्तों, आ, मैंने प्रोसेसर कौन सा डलवाया है तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। बट जो जो चीज़ें मैंने डलवाई ना वो मैं सब आपको बिल समेत यहाँ पे फ़ोटो खींच के लगा दे रहा हूँ, स्क्रीनशॉट ले लेना चाहें आप वीडियो को रोक कर। जो जो पार्ट मैंने डलवाए वो आप यहाँ पे सेम टू सेम फ़ोटो खींच लो, इसका सेलेक्ट कर लो, यानी कि स्क्रीनशॉट ले लो और चले जाओ जहाँ से आपने बिल्ड करवाना है, उसको दिखा दो कि भाई ये ये पार्ट डलवाने हैं, वो खुद आपको आइडिया दे देगा कि हाँ ये डलवाने चाहिए या फिर नहीं, क्योंकि अगर आपको आइडिया नहीं तो वो अपनी मर्जी के मुताबिक कुछ भी डाल देगा और फिर आपको इन फ्यूचर दिक्कत हो सकती है। तो ये जो मैंने डलवाई है, मैंने बहुत ही पूछताछ करके, पड़ताल करके फिर मैंने ये सब चीज़ें डलवाई थी अपने पीसी के अंदर, जो कि मुझे बहुत ही अच्छा रिजल्ट प्रोवाइड कर रही है। तो यहाँ पे अगर मैं प्रोसेसर की बात करूँ तो प्रोसेसर जो है मैंने यहाँ पे डलवाया है A M D Ryzen fifty six hundred। जी हाँ दोस्तों, ये प्रोसेसर बहुत सही है। G T A five, God of War, हर एक गेम बहुत ही स्मूथली रन कर देता है, कोई इशू नहीं है। तो ये जो है मैं स्क्रीनशॉट के साथ दिखा रहा हूँ, आप वीडियो को पॉज कर लें या फिर लास्ट में मैंने एक फुल फोटो खींच देना जो मेरा बिल है।
यदि मेरे से कोई मिस्टेक हो जाती है नाम प्रोनाउंस करने में पार्ट्स के, तो आप फ़ोटो जो मैंने डाला हुआ है इसका स्क्रीनशॉट ले लें, वहाँ से आप देख सकते हैं जो जो पार्ट्स मैंने डलवाए हैं, ठीक है। अब बात आती है दोस्तों रैम। रैम यहाँ पे मैंने सिक्सटीन जी बी यानी कि जो सोलह जी बी रैम जो है डलवाई है, थर्टी टू हंड्रेड इस तरीके से है एक्स पी जी करके, तो ये मैंने रैम इसके अंदर डलवाई जो कि बहुत सही है। कम से कम सोलह जी बी ही रखना आप रैम, ठीक है, ताकि आपकी गेम वगैरह अच्छे से रन करनी चाहिए। और जो मैंने मॉनिटर यानी कि एल ई डी यूज़ की है वो एम एस आई की है 170 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट के साथ, यानी कि 170 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट के साथ मैंने ये वाली डिस्प्ले यानी कि जिसको हम आ, कहते हैं कि मॉनिटर बोल रहे हैं, ये वाली मैंने सेलेक्ट करी थी, एम एस आई की है, बहुत सही है। इसके अंदर जो आपको कलर है वो एक अलग ही देखने को मिलता है, उसका जो रिफ्रेश रेट है वो बहुत ज़्यादा है। वैसे 120 यानी कि 90 या फिर I think 120 hertz refresh rate के साथ लोग मॉनिटर लेते हैं, बट मैंने मॉनिटर जो है स्क्रीन जो है 170 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट के डलवाई है, वो मैं सब यहाँ पे स्क्रीनशॉट दे दे रहा हूँ, ठीक है। अगर यहाँ पे आ, मैंने स्क्रीनशॉट नहीं लिया है, इसके अंदर फोटो में नहीं है बिल में, तो आप 170 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट वाली ही मॉनिटर लेना, ठीक है। अब बारी देती है दोस्तों यहाँ पे और क्या क्या डलवाया मैंने, एस एस डी अडाटा जो कि पाँच सौ बारह जी बी जो कि मैंने डलवाया, ये आप सभी के सामने है, मैं आपको दिखाई दे रहा हूँ। ये सब पार्ट्स इसके अंदर डले हैं और इस तरीके से मैं आपको फ़ोटो डाल दे रहा हूँ। आप चाहें तो वीडियो को रोक लें, अभी स्क्रीनशॉट ले लें, या फिर आप चाहें तो लास्ट में ले लेना। और कितना मेरा बना बिल वो मैं आपको लास्ट में बता दूंगा, ठीक है। तो ये सब मैंने इसके अंदर पार्ट डलवाए हुए हैं और देखने में बहुत सही लगता है। अगर आप वीडियो शूट या फिर वीडियो रिकॉर्डिंग करना चाहेंगे तो भी आपको काफ़ी मज़ा आएगा। और मेरा ध्यान रखें एक चीज़ का कि दोस्तों ये मैंने दो पर्पज़ के लिए बनवाया, एक वीडियो एडिटिंग और एक gaming. तो अगर आप दोनों पर्पज़ के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो ये जो मैंने आपको पार्ट शो करें ये आप डलवा लेना अपने पीसी में, बहुत सही रहेगा। चाहे तो अगर आपको अच्छा आइडिया है तो आप इससे बढ़िया भी डलवा सकते हैं, बट मेरे हिसाब से इतने में काम बहुत बढ़िया हो रहा है मेरा, तो डेट्स है। तो अब बारी थी दोस्तों यहाँ पे मैंने जो है सप्लाई कौन सी दी है, एस एम पी एस और गीगाबाइट पाँच सौ पचास वाट, जो कि आप सभी के मैं दिखा रहा हूँ। अगर कुछ मैंने यहाँ पे ना, मैंने अभी जो पार्ट्स हैं मैंने अपने इस वीडियो में तो नहीं दिखाया डालते हुए, बट मैंने इसको बिल्ड करवा लिया था, तो इसके जो पार्ट्स हैं मैं आपको दिखाई दे रहा हूँ स्क्रीनशॉट के माध्यम से, आप देख लेना जो जो मैंने नाम प्रोनाउंस किए हैं और जो बिल दिया है उसमें आप इसका फ़ोटो सेलेक्ट कर लो, यानी कि खींच लो जो जो मैंने डलवाई हैं, ताकि आपको आइडिया हो जाए कि हाँ ये पार्ट्स के अंदर डले हुए हैं, ठीक है। तो अगर यूपीएस की बात करें तो यूपीएस भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये वाला यूपीएस जो इसके अंदर लगा हुआ है, मैं आपको फोटो यानी कि वीडियो ऊपर से दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं। बाकी ये माउस और ये जो मैंने स्पीकर है ये मैंने अलग से लिए थे, जो भी इसके अंदर भी आरजीबी लाइट आती है तो बहुत सस्ते मिल जाते हैं। माउस आई थिंक फोर हंड्रेड का है और ये जो है आई थिंक बारह सौ रुपये का स्पीकर है, तो ये बहुत सही लगता है देखने में। और अगर आप किसी भी पर्पज़ के लिए बनवाना चाहते हैं तो अगर इसकी मैं बात करूँ मेरा कितना बजट हुआ तो एक एक लाख बीस हज़ार, यानी कि एक लाख बीस हज़ार का मेरा जो है ये पीसी पूरा बिल्ट हुआ है। बट मैं तो कहूँगा दोस्तों अगर आप अंडर एक लाख देखेंगे तो आपको ठीक है बन जाएगा बिल्ड, बन जाएगा कंप्यूटर आपका बढ़िया, बट एक लाख बीस हज़ार का जो बना है मेरा ये बहुत ही सही बना हुआ है और ये अब आने वाले दस पंद्रह बीस सालों के लिए कहीं नहीं जाने वाला, बहुत सही चीज़ है। तो बाकी आपका जितना बजट आप देख सकते हैं, बट मैंने ये इसलिए बनवाया क्योंकि मेरी गेम और एडिटिंग दोनों होनी चाहिए। आई होप आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।